तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं आप लोग के लिए फिर से एक नया वीडियो लेके। हम आप लोग के लिए गार्डनिंग आर्ट्स एंड Creativity का वीडियो लेके आते हैं और कुछ बोनसाई आर्ट का भी हम वीडियो आप लोग को शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, आज हम आप लोग को हमारा orchid का प्लांट दिखा रहे हैं। पिछले video में आपने देखा कि इस orchid plant को हमने एक लकड़ी के टुकड़े में लगाया था और इसमें कुछ जो सॉइल हमने बनाया था, सारा जानकारी हम पिछले video में दे चुके हैं और इसको कैसे हमने लगाया सारा जानकारी आप लोग को शेयर कर चुके हैं। और आप भी अगर अपना orchid plant को unique planter देना चाहते हैं, जैसे आप देख रहे हैं कि हमने wooden style में इसको लगा रखा है, वुडन का प्लांटर दिया है, ऐसा अगर unique style का पॉट का आइडिया अगर आप चाहते हैं तो हम लिंक शेयर कर रहे हैं फ्रेंड्स। आई बटन में हम इसका लिंक शेयर कर रहे हैं कि हमने इसको कैसे लगाया और इसका soil preparation सारा जानकारी हम उसमें शेयर कर रहे हैं। और साथ में एंड स्क्रीन में भी इसकी पिछला video हम शेयर कर रहे हैं, तो ज़रूर आई बटन और एंड स्क्रीन में जो वीडियो है देखिएगा। और आप चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स, हम बहुत ही यूनिक वीडियो लेके आते रहते हैं। इस प्लांट को बिल्कुल भी मिट्टी की ज़रूरत नहीं पड़ता, ये हवा में जीने वाला पौधा है और इसके लिए कुछ खास सॉइल तैयार करना पड़ता है। तो वीडियो ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स, हम शेयर ज़रूर कर रहे हैं आई आई बटन में। तो आप देख रहे होंगे कि ऊपर जो flowering हुआ है वो पर्पल कलर का है और नीचे ये येलो कलर का है। अभी इसमें बहुत सारे बड्स हैं और भी इसमें फूल आएंगे, खिलेंगे। और ऊपर जो देख रहे हैं छोटा सा बड्स, ये भी नया आना चालू किया है और ये ऊपर अभी नया आ चुका है। और जब ये flowering लगभग दो दो ढाई महीना रहता है फ्रेंड्स एक flowering, तो उसके बाद ये सूख जाएगा। सूखने के बाद ब्रांच को हम कट कर देते हैं और फिर से एक नया बड्स आएगा और फिर से flowering होना चालू कर देता है। और इसको कुछ खास जगह में रखना पड़ता है, धूप बिल्कुल भी नहीं चाहिए। मिस्टिंग बहुत पसंद है और इसको पेड़ के नीचे रहना बहुत पसंद होता है। अगर देखा जाए तो वाकई orchid का प्लांट पेड़ के टहनी में चिपक के ये लगा होता है, तो हम वैसे ही इसको लकड़ी में लगा रखे हैं।
अब आप देख रहे होंगे कि ये यहाँ से ये नया बड्स निकला है और इसको थोड़ा सा जगह के लिए प्रॉब्लम हो रहा है। अगर ये यहाँ पे लकड़ी अगर हम काट देंगे तो ये सीधा सा सीधा निकलेगा और जो अपना रास्ता टेढ़ा जो दिख रहा है वो सीधा निकलेगा और बहुत सुंदर दिखेगा। तो हम आगे कुछ वर्क कर रहे हैं यहाँ पे। अगर इस लकड़ी का साइड वाला टुकड़ा को हम हटा देंगे तो ये सीधा जाएगा। हम धीरे धीरे इस लकड़ी को हटाने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत ही सावधानी से वर्क किया जा रहा है और लगभग ये सारा वर्क हो चुका है और ये जो बड्स है अब सीधा निकलेगा। और इसको हम अपना इंडोर गार्डन में लगा रखे हैं फ्रेंड्स। हमारा छोटा सा इंडोर गार्डन है। आ, सारे इंडोर प्लांट को हमने यहीं रखा हुआ है। यहाँ धूप बहुत ही कम आता है, दो घंटे का धूप बस आता है। और आउटडोर प्लांट हमारा पीछे वाले जगह में मिनी गार्डन में हम रखे हुए हैं। हम बोनसाई का भी कुछ खास वीडियो लेके आप लोग के लिए आते रहते हैं, तो हमारा चैनल ज़रूर आप विजिट कीजिएगा फ्रेंड्स। और इसमें वाटरिंग का हम बताएंगे तो ज़्यादा आप मिस्टिंग कर सकते हैं और साथ में ये जो सॉइल मिक्सचर है मीडिया यहाँ पे जो हमने बना रखा है वहीं पे बस पानी डालिएगा, जिससे ये नमी बनाए रखता है और लगभग तीन चार दिन पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ता, क्योंकि इसमें सॉइल मीडिया में स्फेग्नम मॉस और कोकोपीट और नारियल के छोटे छोटे टुकड़े डले हुए हैं जिससे पानी एब्जॉर्ब कर लेता है। और लकड़ी के भी छोटे छोटे टुकड़े जो पेड़ के जो टहनी में जो छाल होता है छिलका, उसका छोटा सा टुकड़ा डला हुआ है जिससे ये पानी सोख के रखता है। साथ में कोयला भी डला हुआ है फ्रेंड्स। पिछले video में सारा सॉइल मीडिया के बारे में बताया गया है, आप ज़रूर देखें और अपना orchid plant को भी ऐसा सुंदर सा प्लांटर दें। आप चाहते हैं तो एक छोटा सा गमले में भी इसको लगा सकते हैं। और मैं बार बार बता रहा हूँ कि इसमें मिट्टी की ज़रूरत नहीं होता है। हमारा video और भी यूनिक हम लेके आते रहते हैं फ्रेंड्स, और प्लांटर बनाने का भी तरीका हम बताते रहते हैं। कुछ खास video ही लेके हम आएंगे आप लोग के लिए, तो चैनल ज़रूर विजिट करें फ्रेंड्स। हमारा video अगर पसंद आया होगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट कर कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि आना, आने वाला हर वीडियो आप लोग को मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। आने वाला वीडियो और भी कुछ खास ही होगा फ्रेंड्स, तो चैनल चैनल में बने रहें आप और विजिट ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स, कमेंट ज़रूर करें। Thank you.